So what were the different stages in human evolution? Dryopithecus, जिन्हें मनुष्य और वानर दोनों का पूर्वज माना गया है। इनका चेहरा गोरिल्ला के समान था और ये शाकाहारी थे। रामापिथिकस, जो मोस्टली ह्यूमन की तरह दिखते थे, शरीर पर बाल, जबड़ा, दांत जैसे फीचर्स इनमें पाए गए। ये सीधा चलते थे और इनकी हाइट चार फीट से ज्यादा नहीं थी। ऑस्ट्रेलियोपिथिकस, जो हमारी तरह दो पैरों पे चलते थे, ये भी शाकाहारी थे और अपने बचाव के लिए पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। होमो इरेक्टस में इरेक्ट का मतलब है सीधा चलना। ये सीधा चला करते थे, इनकी बैकबोन हमारी तरह इरेक्ट एंड फ्लेक्सिबल थी, इसलिए इसे अपराइट मैन भी कहा जाता है। इन्होंने आग का इस्तेमाल करना शुरू किया और खाने को पका के खाने लगे। निएंडरथल मैन के पास स्ट्रांग बॉडी थी, मस्कुलर बॉडी थी, इनकी हाइट भी कुछ बढ़ गई, आज के इंसान की तरह दिखते थे। होमो सेपियन सेपियंस और क्रोमैग्नॉन, इनका जबड़ा थोड़ा रिड्यूस हुआ और चिन अपीयर हुई। They have rounded skull. ये शिकार करते थे और चित्रकारी भी करते थे। And then this species evolved into Homo sapiens.